हेलो डियर स्टूडेंट, आप लोग का फिर से स्वागत है bseb पटना क्लास में। तो आज हम hindi का क्वेश्चन अति लघु उत्तरीय करने वाले हैं। तो अगर आप लोग वीडियो पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर ले और चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। आज हम hindi का chapter 1 करेंगे, ठीक है, अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप लोग सभी आदमी इस वीडियो को फुल्ली और पूरा देखिएगा तभी समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए इस पर हम बात करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए इस तरह से है, लेखक किस विडंबना की बात करते हैं, विडंबना का स्वरूप क्या है, ठीक है। पहला क्वेश्चन इस तरह से, तो इसका हम उत्तर देखेंगे। लेखक महोदय, आधुनिक युग में भी जातिवाद के पोषणों को कमी नहीं है, जिसे विडंबना कहते हैं। विडंबना का स्वरूप यह है कि आधुनिक <clears throat> सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यक आवश्यक मानता है। <clears throat> चूँकि जाति प्रथा भी श्रम विभाजन का ही दूसरा रूप है, इसलिए इसे कोई बुराई नहीं है, ठीक है। देखिए पहला का उत्तर इस तरह से आ जाएगा। चलिए इसी तरह से दूसरी क्वेश्चन को चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखिए, जातिवाद के पोषक उसके पक्ष में क्या तर्क देता है? तो चलिए इसका उत्तर हो जाएगा, जातिवाद के पोषक जातिवाद के पक्ष में अपना तर्क देते हुए उसकी उपयोगी को सिद्ध करना चाहते हैं। जातिवादियों का कहना है कि आधुनिक सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए श्रम विभाजन को आवश्यकता मानता है कि क्योंकि श्रम विभाजन जाति प्रथा का ही दूसरा रूप है, इसलिए श्रम विभाजनों को कोई बुराई नहीं है। जातिवादी समर्थकों को कहना है कि माता पिता के सामाजिक स्तर के अनुसार ही, यानी गर्भधारण के समय ही मनुष्य का पेशा निर्धारित कर दिया जाता है। हिंदू धर्म के पेशा परिवर्तन की अनुमति नहीं देता, भले ही वह पेशा अनुपयुक्त या अपर्याप्त ही क्यों न हो, भले ही उससे भूखे मरने का नौबत आ जाए, लेकिन उसे अपनाना ही होगा। आगे देखते हैं, जातिवादियों का कहना है कि परंपराओं पेशों में व्यक्ति दक्ष हो जाता है और वह अपना कार्य सफलतापूर्वक संपन्न करता है। जातिवादियों ने जातिवाद के समर्थन में व्यक्ति का स्वतंत्र के को अपहरण कर समाज बंधक के दायरे में ही जीने के मरने के लिए विवश कर दिया है। उनका कहना है कि इससे सामाजिक व्यवस्था बनी रहती है और अराजकता नहीं फैलती। तो इस तरह से इसका answer दूसरी क्वेश्चन का हो जाएगा। चलिए तीसरी क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जातिवाद के पक्ष में दिए गए तर्कों का उल्लेख की प्रमुखता आपत्तियां क्या है, ठीक है।
इसका उत्तर देखेंगे। जातिवाद के पक्ष में दिए गए तर्कों का उल्लेख ने कई आपत्तियाँ उठाई है जो कि चिंतनीय है। पहला है, लेखक के दृष्टिकोण में जाति प्रथा गंभीर दोष से युक्त है। जाति प्रथा का श्रम विभाजन मनुष्य की स्वेच्छा पर निर्भर करती है। मनुष्य के व्यक्तिगत भावना का, व्यक्तिगत रुचि का इसमें कोई स्थान या महत्व नहीं है। आर्थिक पहलू से भी अत्यधिक हानिकारक जाति प्रथा है। ठीक है, जाति प्रथा मनुष्य की स्वाभाविक प्रेरणा, रुचि व आत्मशक्ति को दबाव देता है, साथ ही अस्वाभाविक नियमों में जाकर निष्क्रिय भी बना देते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन का इस तरह से answer हो जाएगा। चौथे क्वेश्चन को चलते हैं। जाति भारतीय समाज में श्रम विभाजन का स्वाभाविक रूप क्यों नहीं कही जा सकती? तो भारतीय समाज में जाति श्रम विभाजन का स्वाभाविक रूप नहीं कही जा सकती है। श्रम के नाम पर श्रमिकों का विभाजन है। श्रमिकों को बच्चों को अनिच्छा से अपने बपौती काम करना पड़ता है, जो आधुनिक समाज के लिए स्वाभाविक रूप नहीं है। ठीक है, चलिए पाँचवें क्वेश्चन को चलते हैं। जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक प्रमुख और अप्रत्यक्ष कारण कैसे बनी हुई है? उत्तर में जाति प्रथा मनुष्य को जीवन भर के लिए एक ही पेशा में बाँध देती है, भले ही पेशा अनुपयुक्त या अपर्याप्त होने के कारण वह भूखे मर जाए। आधुनिक युग में उद्योग धंधे की प्रक्रिया तथा तकनीकों में निरंतर विकास और आक्रामकता परिवर्तन होने के कारण मनुष्य को पेशे बदलने की आवश्यकता पड़ सकती है। किंतु भारतीय हिंदू धर्म की जाति प्रथा व्यक्ति को परंपरागत होने के बावजूद ऐसा पेशा चुकाने की अनुमति नहीं देती है जो उनका पैतृक पेशा न हो। इस प्रकार पेशा परिवर्तन की अनुमति न देकर जाति प्रथा परिवर्तनीय समाज में बेरोजगारी का एक प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण बनी हुई है। ठीक है, तो इस तरह से इसका क्वेश्चन answer हो जाएगा पाँच का। चलिए छठी क्वेश्चन देखते हैं। लेखक आज के उद्योग में गरीब और उत्पीड़ित से भी बड़ी समस्या किसे मानते हैं और क्यों? ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। लेखक आज के उद्योगों में गरीब और उत्पीड़ित से भी बड़ी समस्या जाति प्रथा को, को मानते हैं। जाति प्रथा के कारण पैसा चुकाने में स्वतंत्रता नहीं होते हैं। मनुष्य की व्यक्तित्व भावना तथा व्यक्तिगत रुचि का इसमें कोई स्थान नहीं होता। मजबूरी बस जहाँ काम करने वाले का न दिन लगता हो न दिमाग, कोई कुशलता कैसे प्राप्त की जा सकती है। अतः यह निर्वि निर्विवाद रूप से सिद्ध हो हो जाता है कि आर्थिक पहलू में भी जाति का हानिकारक प्रथा है। ठीक है, चलिए सातवें क्वेश्चन देखते हैं। लेखक ने पाठ में किन प्रमुख पहलुओं से जाति का प्रथा को हानिकारक प्रथा के रूप में दिखाया है? उत्तर हो जाएगा, जाति प्रथा के कारण श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन हो गई है। आपस में जांच, आपस में ऊंची नीची की भावना भी उद्यमान है। जाति प्रथा के कारण अनेक से पुश्तैनी पेशा अपनाना पड़ता है, जिसके कारण मनुष्य की पूरी क्षमता का उपयोग नहीं होता। आर्थिक विकास में भी जाति प्रथा का बाधक है। आठवें क्वेश्चन देखते हैं, सच्चे लोकतंत्र की स्थापना के लिए लेखक ने किन विशेषताओं को आवश्यकता माना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सच्चे लोकतांत्रिक की स्थापना के लिए निम्नलिखित विशेषताओं का उल्लेख किया है। पहला है, सच्चे लोकतांत्रिक के लिए समाज में स्वतंत्रता, असमानता और भातृत्व भावना की वृद्धि हो। दो में है, समाज की इतनी गतिशील बनी रहे कि कोई भी वांछित परिवर्तन समाज के एक छोर से दूसरे छोर तक संचलित हो सके। समाज में बहुविधि हो हितों में सबका भाग होना चाहिए और सबको उनकी रक्षा के सजा रहना चाहिए। समाज जीवन में अबाध संपर्क के अनेक साधन व अवसर उपलब्ध रहने चाहिए। दूध पानी के मिश्रण की तरह भाईचारा होना चाहिए। इन्हीं गुणों की विशेषता से युक्त तंत्र का दूसरा नाम लोकतंत्र है, ठीक है। लोकतंत्र शासन का एक पद्धति नहीं है। लोकतांत्रिक मूलतः सामूहिक जीवन जीवनचर्या की एक रीत का एक समाज सम्मिलित अनुभवों के आदान प्रदान का नाम है। इससे यह आवश्यकता कि अपने साथियों के प्रति श्रद्धा व सम्मान भाव हो, ठीक है। चलिए पाठ के सरल मिश्रण का वाक्य चुनते हैं। पाठ में संयुक्त सरल एवं मिश्रण वाक्य चुनो। चलिए इसका उत्तर देखते हैं। सरल वाक्य में पेशा परिवर्तन की अनुमति नहीं है। तकनीकी के निरंतर विकास होता है। विश्व के किसी भी समाज में नहीं पाया जाता। संयुक्त वाक्य में जातियों के विरुद्ध हूँ, फिर मेरी दृष्टि में आदर्श समाज क्या है? लोकतंत्र सामूहिक जीवनचर्या की एक रीत तथा समाज के सम्मिलित अनुभवों के आदान प्रदान का नाम है। जाति प्रथा कम कम करने और टालू काम करने के लिए प्रेरित करता है। मिश्र वाक्य विडंबना की बात है कि इस युग में भी जातिवाद को पोषण की कमी नहीं है। जाति प्रथा की विशेष यह है कि श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन करती है, कुशल व्यक्ति का निर्माण करते हैं। इसलिए करने के लिए यह आवश्यकता है कि व्यक्तियों की क्षमता को सदा विकसित करे, ठीक है। चलिए विलोम शब्द देखते हैं। सभ्य के होगा सभ्य, विभाजन के हो जाएगा संधि, निश्चय का निश्चय, ऊंची नीचे, इस तरह से ये हो जाएगा।
सब यह एक समाज है, मैत्रिक मोहन के पैतृक। तो ये सब आज के क्लास यहीं अति लघु क्वेश्चन समाप्त होता है। फिर नेक्स्ट क्लास में हम आएंगे, तब तक के लिए आप लोग बाय।